तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे क्या पूछा गया है। How is a voltmeter connected in the circuit to measure the potential difference between two point. तो हमें यहाँ पे क्या मेजर करना है, potential difference मेजर करना है। तो हमें बताना है कि जो यहाँ पे सर्किट, जो यहाँ पे हम सर्किट बनाएंगे तो वहाँ पे voltmeter कैसे कनेक्ट होगा। तो इसके लिए यहाँ पे मैं circuit diagram बनाता हूँ जिसको आपको यहाँ पे ईजिली समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे circuit diagram बनाने से पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, बैटरी लगाएंगे। तो बैटरी हमारा सेल से कनेक्ट होकर बनती है। तो यहाँ पे मैं तीन सेल ले लेता हूँ दो दो वोल्ट के। तो यहाँ पे सिक्स वोल्ट की बैटरी लगा देते हैं। तो यहाँ पे कनेक्शन बना लेता हूँ मैं पहले circuit diagram के लिए। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा पॉजिटिव टर्मिनल हो गया, फिर ये नेगेटिव पॉजिटिव, फिर ये नेगेटिव पॉजिटिव, और यहाँ से हमारा नेगेटिव टर्मिनल निकल गया। और यहाँ पे हम चाहे तो की भी लगा सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, voltmeter कनेक्ट करेंगे। तो voltmeter कनेक्ट करने से पहले यहाँ पे एक हमारा क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा। रेजिस्टेंस हमारे यहाँ पे क्या हो सकता है, बल्ब भी हो सकता है या कोई अप्लायंस हो सकता है। और ये हमारा हो गया रेजिस्टेंस। और जो हमारा यहाँ पे voltmeter लगता है वो क्या लगता है, रेजिस्टेंस के पैरेलल लगता है। तो यहाँ पे हमारा लगेगा voltmeter, ठीक है, किसके पैरेलल लगेगा, ये रेजिस्टेंस के पैरेलल लगेगा। ये हमारा पॉजिटिव हो गया, ये हमारा नेगेटिव हो गया। और जो करंट फ्लो करेगा ये हमारा कुछ ऐसे यहाँ पे करंट फ्लो करेगा पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल। तो यहाँ पे सिंपल बताना है, जो हमारा voltmeter कनेक्ट होगा वो हमारा कैसे कनेक्ट होगा, पैरेलल कनेक्ट होगा। कैसे कनेक्ट होगा, पैरेलल कनेक्ट होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं बताना था, आप चाहे तो यहाँ पे circuit diagram बता के भी यहाँ पे बता सकते हो कि यहाँ पे जो हमारा कनेक्शन है वो कैसे लगेगा, हमारा पैरेलल लगेगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की।